नमस्कार दोस्तों, मैं मंजू हल्द्वानी उत्तराखंड से। दोस्तों, दिवाली का त्यौहार आ गया है। सभी लोग जो हैं इस समय घर के अंदर की शॉपिंग के साथ साथ जो है अपने garden के लिए भी बहुत ज़्यादा शॉपिंग कर रहे हैं। बहुत सारे plants ले रहे हैं। मुझे टाइम नहीं मिल पाया क्योंकि घर में बहुत सारा काम था, garden में भी काफ़ी काम होता है इस सीज़न में। तो मैंने जो है अपने ही garden के बने हुए प्लांट जो मैं खुद बनाए हैं मैंने, उनसे ही अपने garden को सजाने की कोशिश कर रखी है। तो काफ़ी सारे प्लांट मैंने बहुत समय से लगी थी, तो वो सारे प्लांट जो हैं इस समय किस तरह से अरेंज कर रखे हैं, क्या क्या काम मैं garden में कर रही हूँ इस समय, आज का वीडियो मेरा इसी पर है कि ज़रूरी नहीं कि बाज़ार से ही मैं हम प्लांट लाके जो है अपने garden सजा सकते हैं, अपने घर पर भी हम कुछ मेहनत करें तो इसके रिजल्ट बहुत अच्छे रहते हैं और काफ़ी सारे प्लांट आसानी से तैयार हो जाते हैं। दोस्तों, दीपावली की तैयारी जो होती है वो गेंदे के प्लांट के बिना, गेंदा के फ्लावर के बिना जो है अधूरी होती है। अधिकांश लोग जो है इस समय गेंदे के फ्लावर जो है फ्लावर भी खरीद के लाते हैं, क्योंकि मार्केट में ये जो है गेंदे के फूल जो हैं किलो के हिसाब से बिकने लग जाते हैं, मालाएँ बनाते हैं और उसके अलावा जो है नए नए प्लांट लेके आते हैं। मैं कुछ दिन पहले नर्सरी गई थी तो इसके जो प्लांट मुझे मिल रहे थे, छोटे छोटे प्लांट मिल रहे थे, उनमें कलियाँ बनी हुई थी। हालाँकि वो खिलते पर एक प्लांट में महज तीस, मुश्किल से तीस भी फ्लावर मुश्किल से पूरे सीजन भर आ पाते और वो प्लांट जल्दी मर जाता है। तो मैंने जो है इस बार अपने ही garden के जो प्लांट थे, ये देसी वैरायटी है सारी और ढेरों इनसे हम प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो इन सबसे देखिए कितने सुंदर गेंदे मेरे यहाँ खिल गए हैं। तो इनको इस तरह से अरेंज कर दिया है मैंने। ये देखिए जैसे ये बकेट है, बकेट में लगा रखा है, बकेट में जो है इतने प्लांट लगे हैं तो एक हाइट इतनी मेंटेन कर दी है, ज़्यादा बड़ा प्लांट है। और उसके बाद जो है ये पॉट में रख दिए हैं। पॉट के नीचे जो है दोस्तों कुछ समय पहले आप यहाँ देखते थे मेरे लेंटाना और बहुत सारी वैरायटी के प्लांट मेरे पेंटाज यहाँ पर रहते थे, काफ़ी वैरायटी के प्लांट रहते थे, वो सब मैंने यहाँ से हटा दिए हैं। उन सब में से कुछ पेंटाज तो मैंने शिफ्ट कर दिए हैं, टेरेस पर शिफ्ट कर देती हूँ, क्योंकि मैं आपको बताती हूँ जैसे पॉली बैग में, और कुछ जो है जैसे लेंटाना वगैरह उनका अभी कर रही हूँ। ये देखिए लेंटाना की क्लोनिंग करके लेंटाना को पॉली बैग में रख दिया है। मैं इसी तरह से कई कोई मेरे फ्रेंड पूछ रहे थे मैं कैसे प्लांट को सेव करती हूँ इसी तरह। और अभी थोड़ी गर्मी है तो देखिए नए नए स्प्राउट भी आ गए हैं। तो विंटर ज़्यादा ठंड होने पर क्लोनिंग नहीं की जाती, अभी किसी भी प्लांट की हम क्लोनिंग कर सकते हैं। और ऊपर के पार्ट की कटिंग लगाई तो वो सब भी लग गई, उसमें देखिए फ्लावरिंग भी शुरू हो चुकी है। आप जो ये खूबसूरत गेंदे देख रहे हैं, ये गेंदे की बुआई शुरू हो जाती है। मैं कर देती हूँ जुलाई के पास-पास जो है इनमें मैंने शुरुआत कर दी थी। तो ये ज़रूरी नहीं है कि सारे मेरे जो है सीड से भी हैं और कुछ मैक्सिमम जैसे ही मैंने देखा कि मेरा एक प्लांट बहुत अच्छी फ्लावरिंग पर आ रहा है, बहुत अच्छे इसके फ्लावर्स हैं, तो मैंने उसकी कटिंग लगाना शुरू कर दी। तो बीच में अभी बहुत पहले एक बार बारिश हुई थी, बारिश का पानी इस पर पड़ जाए तो ये बहुत तेज़ी से ग्रोथ करता है ये प्लांट। हाँ, बस इस पर लीफ माइनर का अटैक होता है, उसके लिए जो है इसमें नीम ऑयल वगैरह का स्प्रे करते हैं। साथ ही मैंने घर पर बताया था कि एक इस तरह का जो है हम होममेड स्प्रे बनाएं, उसको बनाइए और कोई इंसेक्ट नहीं लगता है, बहुत लॉन्ग टाइम तक चलेंगे।
और इस पर देखिए कितनी सारी ब्रांचेज हैं। मैं इसमें से देखिए ये ब्रांच तोड़ के अलग करूँगी। फूल सहित भी मैंने लगाए हैं ये प्लांट, तो फिर से जो है ये नए प्लांट फूल सहित ही बन गए हैं। तो मैंने सबसे ज़्यादा जो ग्रो इस समय जो है गेंदा ग्रो कर दिया है। यहाँ पर गेंदे की शान ही अलग होती है। लाल लाल पॉट, खूबसूरत पॉट, नीचे जो है पूरी सफाई कर दी है। सफाई के बाद जो है इस तरीके से रेड कलर के पॉट के बीच में देखिए ग्रीन पत्ते और येलो फ्लावर्स, इनका लुक ही बहुत निखर कर आ रहा है। और देखिए दोस्तों, अगर आपके यहाँ धूप कम आ रही है तो भी आप जिनमें कलियाँ आ चुकी हैं, जो प्लांट वेल डेवलप हो चुके हैं, तो उनको जो है कलियाँ खिलने को तैयार है, उनको जो है शिफ्ट कर दीजिए। मैं जो है इतने बड़े प्लांट तो मैं यहाँ पर तैयार नहीं करती हूँ। ये सब मैंने जिस तरह से लेंटाना को संभाला है, इसी तरह से पॉली बैग में तैयार किए थे। साथ ही पीछे मैंने जो है इसके बहुत सारे प्लांट बैकयार्ड में तैयार कर रखे हैं। ये देखिए, यहाँ मेरी पूरी क्यारी तैयार है। जैसे ही बड्स पर आ जाते हैं और लगता है कि ये अब जो है फ्लावर इसका अच्छा है, तो इसे शिफ्ट करके मैं फ्रंट garden में अपने पॉट में शिफ्ट कर दे रही हूँ। ये प्लांट जो है खूब अच्छी तरह से मैं मिट्टी सहित निकाल देती हूँ, आसानी से निकल जाते हैं। खूब मिट्टी भी इसके साथ में रूट बॉल को डिस्टर्ब ना करते हुए शाम के समय अगर शिफ्ट करेंगे तो कोई भी प्लांट इसका नहीं मरता है। तो मैं इस तरह से इसकी शिफ्टिंग करके बहुत अच्छी तरह से अपने प्लांट मैंने तैयार कर दिए। ये देखिए बैकयार्ड पे इन हम, हमारे जो है इस पर भी मैंने ऐसे पॉली बैग वगैरह में जो है खूब सारे, जिससे मुझे लगेगा जिसमें बहुत सुंदर फ्लावर है, तो उसका पॉली बैग से जो है साइड से बहुत अच्छी तरह से पूरा रॉट रूट बॉल जैसे सहित निकाल के इस प्लांट को मैं अपने फ्रंट garden में शिफ्ट कर ले रही हूँ। गुलदावरी में मेरी इतनी सारी बर्ड्स तो बन चुकी हैं, ये पहले खिलती हैं, पर अभी इनमें जो है स्प्राउट में कुछ टाइम लगेगा, तब तो दिवाली निकल जाएगी। तो मैंने इनका उपयोग नहीं किया है, मैंने सिर्फ गेंदे का ही ज़्यादा प्रयोग कर रखा है अपने garden में इस समय। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मेरे पहले आपने देखी हैं गिलार्डिया के फ्लावर्स हुआ करते थे सारे, जिन फ्रेंड्स मेरे पुराने व्यूअर्स हैं वो देखते हैं, वो गिलार्डिया के फ्लावर होते थे, तो सब हटा दिए हैं यहाँ से। और यहाँ पर देखिए रंगीन क्रोटन और जो है इस तरह से ये गेंदे के फ्लावर, ये सब घर के ही हैं, कोई मैं बाहर से लेके नहीं आई हूँ। छोटे छोटे प्लांट मिलते हैं नर्सरी में, वो मुझे पसंद नहीं आ रहे थे, तो ये सब लेके आई हूँ और बहुत अच्छी तरह से इनमें जो है फ्लावरिंग हो जाएगी। और ये देखिए फिर इनको जो है ग्रीन के बीच में जो है इस तरह कलरफुल पत्ते, ये भी सब अपने घर के ही हैं। और ये देखिए बीच में जो है ये कितनी अच्छी तरह से बर्ड नेस्ट वाला जो है fern की वैरायटी, और सारे प्लांटर जो है सर भर प्लांटर गुड़ाई कर दी है। गुड़ाई के साथ साथ जो है उनमें मिट्टी की आवश्यकता है तो वो डाल दी है। और इस तरह से देखिए ये घर से ही तैयार कर दी है मैंने, कितनी अच्छी तरह से लॉलीपॉप फ्लावर तैयार हो चुके हैं। और जो स्पेस बच रहा है उन स्पेस के बीच में जो है इस तरीके से छोटे छोटे पॉट रख दिए हैं। ये देखिए ये कितनी सुंदर तरीके से इम्पेशन खिलने वाला है अब मेरा, तो क्यों इम्पेशन छाया में हो जाता है। ये अरेलिया लगा दिया है, ये अपने ही प्लांट घर में तैयार किए हो तो इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। और ये देखिए अरेलिया इस तरीके से अरेंज करके, और ये देखिए ये मैंने खुद बनाया था, पिछली बार आप लोगों से शेयर भी किया था, मैंने दूसरा वाला दिखाया था, अभी मैं एक, एक और आज बनाया है मैंने ये। तो ये भी जो है अपने ही घर में ये वाटरमेलन वाइन है और इस तरह से हैंगिंग प्लांटर बना के टांग दो तो इन तरह प्लांट के बीच में काफ़ी सुंदर लगते हैं। ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं, इनका लुक ही अलग निखर के आता है। साथ ही मेरे बिगोनिया जो है मेरे खुद के ही तैयार किए हुए हैं। तो इस तरीके से बहुत सारे प्लांट अपने पास तैयार करके इस बार मैंने अभी कोई प्लांट की परचेजिंग नहीं कर रखी है। वैसे भी परचेजिंग के लिए तो मेरे को सीजनल प्लांट परचेज करती हूँ मैं ज़्यादा, तो प्लांट वैसे परमानेंट प्लांट मैक्सिमम मेरे पास होते ही हैं, या कोई मर जाए तब लेती हूँ प्लांट। और इधर देखिए ये भी खुद घर में ही तैयार करके जो है मैंने सब प्लांट ही छुपे हुए थे तो इनको जो है अब फ्रंट में ले आई। यहाँ पहले जो है गर्मियाँ हुआ करती थी तो गर्मियों के बाद जो है ये प्लांट जो है शेड लविंग प्लांट है। अगर आप धूप नहीं आती है, मुझे लगा कुछ दिनों के बाद जो है मेरे इधर जो है धूप कम रहेगी तो मैं इनको हटा दूंगी यहाँ से। और यहाँ पर जो है इस तरह के प्लांट जो मेरे खुद के घर में तैयार हुए हैं, Victoria drecena, और उसी के पास देखिए कितना सुंदर ये मेरा कोलियस चल रहा है। इस वाले स्टैंड को भी पूरा साफ किया गया है। साफ करके देखिए दोस्तों जो प्लांट का अरेंजमेंट रीअरेंज कर दिया है प्लांट को, कितना सुंदर लग रहा है। ये देखिए ड्रेसिना और यहाँ पर मेरे क्रोटन, सारे क्रोटन इस तरीके सजा दिए हैं, हाइट के हिसाब से अरेंज कर दिए हैं वो, और देखिए बहुत प्यारे लग रहे हैं। और साथ ही देखिए यहाँ पर फिर मेरे अपने खूबसूरत कोलियस हैं, ये देखिए बहुत प्यारे लग रहे हैं कोलियस। तो इस तरह ज़रूरी नहीं कि नर्सरी से ही हम प्लांट लाके जो है अपने garden में सजा सकते हैं, अपने घर में भी बहुत सारे प्लांट हैं। और यहाँ देखिए खूबसूरत ये आपको फिर से गिलार्डिया का एक हेल्दी प्लांट दिखाती हूँ, देखिए। और ये किसी ने प्लांट जो है यहाँ से फ्लावर पंच किया होगा, नीचे से कट करना चाहिए। कभी भी प्लांट जो है सो ख़राब हो जाती है, कई बच्चे आके तोड़ दें या कोई भी तोड़ दे ऊपर से, तो उसको नीचे से मैं कट कर दूंगी। और कितने हेल्दी लग रहे हैं प्लांट। इस समय हर प्लांटर मेरे garden में जितने भी हैं सब में पेंट हुआ है और सब में जो है गुड़ाई हुई है, तो इस तरह और भी इनकी खूबसूरती बढ़ गई है इस समय। देखिए ये ड्रेसिना देखिए कितना सुंदर लग रहा है। जब यहाँ पर बहुत सारे जो है गेंदे खिल गए तो इसके पास मैंने देखिए एक कलर कर मेंटेन करने के लिए खूबसूरत कोलियस को सजा दिया बीच में। और यहाँ पर देखिए ये सिलोसिया ये घर का ही है, ये भी मेरे जो है मैंने टेरेस पर लगा रखा था। तो टेरेस में जो है सब मेरे पॉली बैग में लगाती हूँ, मैं बताती हूँ। तो उनमें जो है उन्हीं को जो है पूरा रूट बॉल सहित लाकर अब पॉट में शिफ्ट कर दिया। ये तो मेरे पुराने प्लांट हैं। मेरे पेंटाज जो है बहुत जिनकी अच्छी हेल्थ थी उनको मैंने रखा, तो देखिए मैंने इनमें क्योंकि लिक्विड फर्टिलाइजर पड़ते रहते हैं तो मेरे जो है ये पूरे ब्लूम पर आ गए हैं, पर इनको मैंने साइड कर दिया है इस समय। अब ये देखिए खूब सुंदर लग रहे हैं प्लांट।
पिछले कई दिन से मैं मेहनत कर रही हूँ। हर प्लांटर की गुड़ाई, निराई, एक्स्ट्रा जो उनमें रूट्स आ गई हैं या फिर जो प्लांट रूट बाउंड हुए हैं तो उनको भी मैंने हटाया है। ये देखिए मेरे अरेलिया कितने हेल्दी दिख रहे हैं। आपको जो है इसके नीचे पत्ते नहीं दिखाई देंगे। ये देखिए पूरे जो है एक बोनसाई लुक लिए होंगे मेरे पास। ये देखिए खूबसूरत अरेलिया लग रहे हैं यहाँ पर। और ये लुक तो मेरा देखते ही बनता है। देखिए मैंने इसको ऐसे सजा दिया है। मेरा एलिफेंट था, एलिफेंट की आई ख़राब हुई है, उसको सही करूँगी अभी। और ये देखिए दो बिगोनिया लगा दिए हैं, खुद तैयार किए थे मैंने। और यहाँ पर ये जो मेरे पास बर्ड थी पुरानी, ये बर्ड रख दिए, एक उस साइड रख दी है। और ये पूरा घर मेरे जो मैक्सिमम चीज़ें जो हैं मेरे घर की ही हैं इसमें। ये फेरन प्लांट वगैरह सब मैंने नीचे रखे थे तो इनको जो है स्टैंड दे दिए हैं अब। और स्टैंड करके दो फेरन प्लांट साथ साथ लगा दिए, यानी कि रिबन ग्रास की बड़ी वाली वैरायटी। और इनमें जो है ये रूट बाउंड बहुत ज़्यादा होता है तो इसको रूट बाउंड से तो कट किया और हटा के जो है इस तरह से अरेंज कर दिया है, क्योंकि प्लांट में कोई भी अभी लेकर नहीं आ पाई हूँ। क्यारी को भी मैंने रंगीन बनाने की कोशिश करी। दोस्तों हमारे यहाँ धूप की बहुत कमी है, मैंने आपको कई बार बताया है। तो धूप की कमी को पूरा करने के लिए रंगीन पत्तों से मैं पूरा करना चाहती हूँ। इस बार बहुत पहले मैंने इनकी कटिंग करी थी, इस समय जो है अब मैं इन कोलियस की कोई छटाई नहीं करूँगी, क्योंकि इनकी छटाई अगर आपके पास धूप वाली जगह पर नहीं है तो नहीं करना चाहिए, क्योंकि अब ये उतनी अच्छी ग्रोथ नहीं पकड़ पाएंगे। तो इसलिए देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। बीच बीच में जो है मैंने ये देखिए एक ग्रीन और एक जो है इस तरह कलर। कुछ प्लांट जो हैं अभी यहाँ पर गेंदे के लगाए हैं, ये फ्लावरिंग पर नहीं आए क्योंकि यहाँ धूप की कमी है। जो टेरेस पर रखे थे वो सब फ्लावरिंग पर आ गए, उनको मैं नीचे ले आई हूँ। और इस तरीके से देखिए ये खूबसूरत मेरे ज़्यादातर मैंने कोलियस से, ये बीच में गुलदावरी है, ज़्यादातर मैक्सिमम यहाँ पर आपको तरह तरह की वैरायटी जो है कोलियस की मिलेंगी। खूबसूरत कोलियस लग रहे हैं। ये देखिए कितने सुंदर कॉपर प्लांट हैं। हर प्लांटर जो है नीट एंड क्लीन है। तो इसी तरीके से अपना garden सजा रखा है। इन पर अगर आप जो है रात के समय जो है लाइटिंग वगैरह कर दें तो इनकी खूबसूरती और भी निखर कर आती है, बहुत सुंदर लगते हैं। तो इस तरीके से अरेंज कर रखा है। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपको मेरे गेंदे की बाहर गेंदे से जो है marigold से मैंने अपने garden किस तरह सजा रखा है, किस तरह से मेहनत करके इतने समय से मैंने प्लांट तैयार कर रखे हैं। खूब प्लांट तैयार कीजिए। गेंदे का प्लांट जुलाई से लेकर मई तक आपको फ्लावरिंग देता रहता है। जुलाई से शुरू करता है और मई, जून में जो है मई लास्ट और जून में जो है इसमें जब बहुत गर्मी पड़ने लग जाती है तो उस समय ये प्लांट जो है इसमें फंगस का अटैक होता है और ये मर जाते हैं। और जो हमारे घर में हम देसी वैरायटी तैयार करते हैं दोस्तों, इनमें बहुत ज़्यादा कैपेसिटी होती है, ये लॉन्ग टाइम चलती है। नर्सरी वाले जो हैं बहुत जल्दी मर जाते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।